नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Sanjay tech updates में। दोस्तों, हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं विकलांग पेंशन, यानी कि दिव्यांग पेंशन है, उसको कौन अप्लाई कर सकता है, उसके लिए उसको क्या करवाना चाहिए कि उसकी पेंशन लग जाए और कहाँ से अप्लाई होती है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट की इसमें ज़रूरत पड़ती है, उन सब की जानकारी हम इस वीडियो में लेंगे। तो शुरू करते हैं यह वीडियो। तो दोस्तों, विकलांग पेंशन बनवाने के लिए सबसे पहले क्राइटेरिया है 60% का वह विकलांग होना चाहिए। जो भी विकलांग पेंशन लगवाना चाहता है उसकी 60% उसकी विकलांगता होनी चाहिए। और जो उसका विकलांगता सर्टिफिकेट है वो U D I D card बनता है, आजकल एक प्लास्टिक का कार्ड बनता है चिप वाला, वही कार्ड अगर उसके पास है तो ही वो पेंशन को बनवा सकता है। अगर उसके पास वो कार्ड है तो उसको सबसे पहले क्या करवाना चाहिए, उसको सबसे पहले उस कार्ड को family ID के अंदर लिंक करना ज़रूरी है। वहाँ पर दिव्यांग का ऑप्शन होता है, वहाँ पर यस कर कर वहाँ पर यू I D card के नंबर वगैरह डा-, डालकर वहाँ पर उसको अपलोड करना ज़रूरी है। और वो वेरीफाई जब हो जाता है तो वहाँ पर फिर यस लिखा आ जाता है भी हाँ ये विकलांग है, ठीक है। तो पेंशन प्रोसेस में चली जाती है, गवर्नमेंट उसको अपने आप ट्रेस करती है family ID के द्वारा। अलग से आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते दिव्यांग पेंशन को, ये सिर्फ अब family ID के द्वारा ही बनाई जाती है, वहीं से डाटा गवर्नमेंट इसका उठाती है। सबसे पहली बात तो मैंने बताई आपको कि U D I D card है वो बनवाना है और उसको family ID में आपको लिंक करवाना है। उसके बाद आपको एक वोटर कार्ड अपना जो उम्र का प्रूफ मांगते हैं वो भी आपको अपनी family ID में लिंक करवाना ज़रूरी है, क्योंकि उम्र का प्रूफ भी उसमें चाहिए। अठारह प्लस वालों के लिए ये स्कीम है तो उसको अपनी जो एज है वेरीफाई है वो होनी उसमें ज़रूरी है। तो वोटर कार्ड अपलोड करें, क्योंकि आधार कार्ड को गवर्नमेंट एज का प्रूफ नहीं मानती है। तो उसके बाद आपको अपना जो बैंक अकाउंट है, बैंक अकाउंट को family ID के अंदर लिंक होना ज़रूरी है और वो वेरीफाई होना ज़रूरी है। तो ये तीन चीज़ें सबसे ज़रूरी हैं family ID के अंदर होना अगर आपको विकलांगता पेंशन अपनी लगवानी है। ये तीनों चीज़ें होंगी तो आपकी विकलांग पेंशन ज़रूर लगेगी, गवर्नमेंट उसको वेरीफाई करेगी और आपके पास कॉल ज़रूर आएगी कि आप विकलांग पेंशन के लिए पात्र हैं, आप अपना डॉक्यूमेंट वगैरह सबमिट करवा दीजिए। तो यही पूरा प्रोसेस है विकलांग पेंशन बनवाने का। अगर किसी भाई की अगर नहीं है तो वो अपने तीनों चीज़ें इसमें चेक करवा लें, ठीक है। तो यही आप लोगों से इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी। इन्फॉर्मेशन उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। तो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल पर अगर आप पहले बार चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।